Hello students, I am Pramod Sharma, faculty of geography. बच्चों, इस समय घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, शांति से पढ़ते रहिए, मन मस्तिष्क को शांत रखिए, इसके लिए योग ध्यान कीजिए और प्रसन्नचित रहने का सदैव प्रयास कीजिए। जितना आप प्रसन्नचित रहेंगे, सफलता उतनी ही आपके नज़दीक होगी। बच्चों, एक मैं आज विशेष तौर पर कुछ चीज़ें डिस्कस करूंगा और वह है प्रादेशिक भूगोल। बच्चों, आप लोग जैसा कि जानते हैं, विश्व के विभिन्न महाद्वीपों से विभिन्न प्रकार के प्रश्न प्रायः पूछे जाते रहते हैं। आपकी प्रारंभिक परीक्षा में कई बार महाद्वीपों से संबंधित प्रश्न, जैसे उनकी नदियां, उनकी झीलें, उनके पर्वत, जंगल, उनकी चोटियां, उनके आसपास के सागर, उनके देश, उनके नगर, देशों के नगर, उनकी आर्थिक गतिविधियां, इन सभी से प्रश्न प्रायः पूछा जाता रहता है, है ना। और कई बार बच्चे इन प्रश्नों को सॉल्व नहीं कर पाते। एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इनमें ज़्यादातर जो प्रश्न होते हैं वे प्रायः समसामयिक मुद्दों पर आधारित होते हैं। एक बड़ी खास बात है कि इनमें प्रश्नों का जो नेचर होता है बहुत सारे, वो समसामयिक मुद्दों पर आधारित होता है। जैसे आप लोगों ने पेपर देखे होंगे कि अभी भूमध्य सागर से लगे हुए कई सारे देशों को अभी पिछले दो तीन सालों में पूछा है। तो यदि आप ध्यान दें तो सीरिया विवाद, लेबनान इजराइल विवाद, लेबनान जॉर्डन विवाद, इजराइल इजिप्ट विवाद, ऐसे बहुत सारे कंटिन्यूअस इस एरिया में चलते रहे। या लीबिया संकट हो, या आप देखोगे ट्यूनीशिया की, ट्यूनीशिया से शुरू हुई अरब स्प्रिंग्स की बात हो, बहुत सारी चीज़ें इस एरिया में घटित हुई हैं। तो प्रश्न प्रायः पूछा गया है, है ना। तो ऐसे में आप लोगों को समसामयिक मुद्दों से जुड़ी हुई बातें या अन्य दूसरी बातों पर भी ध्यान देना चाहिए, है ना। बच्चों, आज मैं विशेष रूप से आप लोगों के साथ एक बहुत ही प्यारे से कॉन्टिनेंट की बात करना चाहूँगा, जिससे प्रायः प्रश्न पूछे जाते रहे। और यह कॉन्टिनेंट एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहां पे आप देखेंगे सबसे ज़्यादा फुटबॉल कप जीता गया। यानी कि एक ऐसा कॉन्टिनेंट जहां के लोगों ने विश्व में सबसे ज़्यादा फुटबॉल कप जीते और दुनिया के सबसे ज़्यादा मिस यूनिवर्स, मिस वर्ल्ड के किताब भी जीते गए। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि सर आप क्या बोलने जा रहे हैं, मुझे समझ में आ रहा है। ज़्यादा नहीं, केवल मैं आप लोगों का 10 मिनट का टाइम लूँगा और 10 मिनट के इस क्रम में कम से कम एक से दो प्रश्न आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, है ना। आप जैसा कि समझ रहे हैं, बिल्कुल मैं समझ रहा हूं कि बालक हमारे समझ गए, और इसी क्रम में मैं उस कॉन्टिनेंट को बना रहा हूं और तुरंत आप लोग अनुमान लगाइए कि ये साहब हैं कौन। बिल्कुल सही आप लोग समझे, ये हैं SOUTH AMERICA. South AMERICA एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जिसे continent of birds भी कहा जाता है, यानी पक्षियों वाला महाद्वीप भी कहते हैं। यानी कि दुनिया में सर्वाधिक संख्या में वैरायटी ऑफ बर्ड्स यहीं पर मिलती है। माना जाता है कि यहाँ पर near about more than thirteen hundred type of birds are found there, है ना। इसीलिए पक्षियों का महाद्वीप है। और यदि है तो मैं ही प्रश्न करूंगा क्यों, ऐसी कौन सी परिस्थितियां उपलब्ध हैं जिसकी वजह से यहाँ पर स्थिति बन रही है। और अभी हाल फिलहाल कुछ ऐसी पर्यावरणीय घटनाएं हुई हैं जिसकी वजह से प्रश्न की संभावना यहाँ पर बनती है। ठीक है, तो इस क्रम में थोड़ा सा देखिए, यहाँ पर जब इस महाद्वीप को आप लोग देखने लगते हैं तो इस महाद्वीप में कुछ चीजें बड़ी ही विशेष दिखाई देती हैं, जैसे इसका उच्चावच, इसके अपवाह तंत्र, यहाँ की पॉपुलेशन का स्वरूप बड़ा ही विशिष्ट और यूनिक दिखाई देता है। इंटरेस्टिंग बात यह है बच्चों, जब भी कोई कॉन्टिनेंट पढ़ते हैं तो मैं ये बात कहना चाहूंगा कि दो तीन चार बातों पर विशेष रूप से ध्यान दीजिए। मैं आज उन्हीं सब बातों पर चर्चा विशेष रूप से करूंगा। जैसे जब भी कोई कॉन्टिनेंट पढ़ रहे हो तो उसके उच्चावच को सबसे पहले पढ़िए कि यहाँ पर पर्वत कौन-कौन से हैं, पठार कौन-कौन से हैं, मैदान कौन-कौन से हैं, ये आपको जानना बहुत जरूरी है। मरुस्थल कौन-कौन से हैं, यहाँ पर मैदान, ये सभी बातें उच्चावच के अंतर्गत विशेष रूप से पढ़ी जाती है। साउथ अमेरिका की जब पढ़ना चाहें तो इन पर आप लोग विशेष ध्यान, इसके साथ साथ जब भी आप देखेंगे विशेष रूप से अपवाह तंत्र, यानी कि यहाँ पर यहाँ की नदियाँ कौन कौन सी हैं, झीलें कौन कौन सी हैं, झरने कौन कौन से हैं, इन पर विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखें। क्लियर? इनको जरूर देखें और खासकर साउथ अमेरिका के संदर्भ में। फिर यहाँ की वनस्पति कौन कौन से, यहाँ पे किस किस तरह के पेड़ मिलते हैं, क्योंकि उच्चावच जब अलग होगा तो जलवायु परिस्थितियाँ भी अलग अलग होंगी और जलवायु और उच्चावच परिस्थितियाँ अलग अलग होंगी तो वनस्पति का स्वरूप भी अलग अलग होगा, है ना। तो इन सब पर भी आपकी नज़र होनी चाहिए। और उसके साथ ह्यूमन ज्योग्राफी विशेष रूप से किसी भी कॉन्टिनेंट, यानी कि वहाँ पर कौन-कौन से देश हैं, कौन-कौन से नगर हैं और वहाँ पर कौन-कौन सी विशेष रूप से आर्थिक गतिविधियाँ होती हैं, इन पर भी बाकायदा नज़र होनी चाहिए। कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है। जैसे coffee port of the world किसको कहा जाता है, पूछा हुआ आपके पेपर में। तो यदि आपने साउथ अमेरिका में ब्राजील का एक शहर सैंटोस सुना है तो जरूर आपको याद होगा। तो साउथ अमेरिका में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, उन पर हम लोग सबसे पहले नजर डालते हैं। और सबसे पहले मैंने कहा उच्चावच को आप लोग देखें। यदि उच्चावच में आप लोग बात करेंगे तो इसकी सबसे बड़ी खूबसूरती इसके उच्चावच की है कि दुनिया की सबसे लंबी रेंज, दुनिया की सबसे लंबी रेंज यानी कि एंडीज द कोर्डिलेरा यहीं पर फैली हुई है, जो लगभग 8000 किलोमीटर लंबी विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। याद रहेगा एंडीज। जो सिंपल लैंग्वेज में कह सकते हो, यहाँ पर कोलंबिया, कोलंबिया के साथ इक्वेडोर, पेरू, यहीं पर ब्राजील, बोलीविया, बहुत सारे देशों में फैली हुई है, है ना। और यह एक नवीन वलित पर्वत का उदाहरण है। और इसे ध्यान रखना, इसको जब अपने एटलस में पढ़ोगे तो लिखा होगा एंडीज द, ये वर्ड आपके लिए बड़ा शॉकिंग है कि सर यहाँ तक तो ठीक है कि एंडीज तो हम लोग जानते हैं, द कोर्डिलेरा का क्या मतलब है? तो सिंपल सी बात है, Cordillera is a basically very technical word, Spanish word, and it's means Cordillera is a group of mountains which simply showing that mountains are formed in different period by different forces. यानी कि यह एक पर्वतों का ऐसा समूह है जिसमें जो पर्वत पाए जाते हैं वे अलग-अलग प्रकार से बने हुए होते हैं। यानी कि हो सकता है कुछ वलन से बने हों, फोल्डिंग से बने हुए, कुछ फॉल्टिंग से बने हुए, भ्रंशन से बने हुए हों, तो कुछ वोल्केनिक इरप्शन यानी ज्वालामुखी से बने हुए। तो बात समझ में आ गई? By different forces like folding, folding, faulting और वोल्केनिक यानी वलन, भ्रंशन और ज्वालामुखी या अन्य दूसरे बल जो भी हो सकते हैं। और विभिन्न पीरियड के बने हुए हों, यानी कि हो सकता है कोई थ्री करोड़, कोई फाइव करोड़, कोई टेन करोड़, कोई फिफ्टीन करोड़, यानी कि नाम के हिसाब से कह सकते हो तो कोई टर्सरी पीरियड में बना हो, तो कोई हर्सिनियन में बना हो, कोई कोलिडीनियन में बना हो, ठीक है। अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग पर्वत बने होते हैं। तो ऐसे जहां पर्वतों का समूह पाया जाता है, this group of mountain is known as Cordillera. याद रहेगा, ठीक। यहीं पर आप जब इसके इधर साइड में जाओगे तो यहाँ पर तीन कोर्डिलेरा आपको आसानी से मिल जाएंगे। यहाँ पर ऑक्सीडेंटल कोर्डिलेरा, ओरिएंटल कोर्डिलेरा, देखो यहाँ पे लिखा होगा एटलस में, आप लोग जाओगे ऑक्सफोर्ड के एटलस में या कोई भी एटलस सिंपली देखो तो यहाँ पे तीनों मिलेंगे, ऑक्सीडेंटल, सेंट्रल एंड ओरिएंटल। तो इस तरह से सबसे पहले क्या हो गया आपका विशेष रूप से एंडीज। और एंडीज जब पर्वत हम पढ़ते हैं तो उसकी सबसे बड़ी खूबसूरती है उसकी चोटी अकांकागुआ। अकांकागुआ कह सकते हैं एंडीज की सबसे ऊंची चोटी है जो 6900 समथिंग इसकी हाइट है। और इंटरेस्टिंग बात है कि आफ्टर हिमालय यह दुनिया की सबसे ऊंची चोटियों वाला पर्वत क्षेत्र कहा जा सकता है, ठीक है। यह विशेष रूप से अर्जेंटीना और चिली की बाउंड्री पर स्थित है, याद रहेगा। तो इस तरह से ये बड़ा ही महत्वपूर्ण पर्वत श्रेणी कही जा सकती है। और एंडीज चूंकि एक लंबी पर्वत श्रृंखला है और अक्षांशीय स्थिति अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग पाई जाती है, ऊंचाई भी अलग-अलग पाई जाती है, तो ऐसे में वनस्पति भी अलग-अलग पाई जाती है। और विशेष रूप से इसके पूर्वी ढाल पर, मान लो ये एंडीज है और इसके पूर्वी ढाल पर ये जो वनस्पति यहाँ पर मिल रही है, इसी वनस्पति को यहाँ पर मोन्टाना कहते हैं। याद रहेगा बच्चों, what is montana? Montana is a special kind of vegetation which found east side, side of Andes. यानी कि एंडीज के पूर्वी ढालों पर पाई जाने वाली वनस्पति को हम लोग मोन्टाना कहते हैं, याद रहेगा। तो यहाँ पर एक ही ये महत्वपूर्ण पर्वत श्रेणी है, इसको आप लोग ध्यान रखना। और उसके साथ-साथ एक दूसरी उच्चावच की विशेषता यहाँ पर दिखाई देती है, वह पठार। यहाँ पे बहुत सारे पठार मिलते हैं और उसी पठारों में एक बड़ा ही महत्वपूर्ण पठार है ब्राजीलियन हाईलैंड्स, है ना। यह ब्राजीलियन हाईलैंड्स एक अत्यंत प्राचीन भूखंड है जो मुख्य रूप से ब्राजील में स्थित है, बहुत ही इरोडेड है, अपरदन हो चुका है। और बड़ी खास बात इसकी ये है, it also known as treasure house of Brazil. This mountain range, या यूँ कहो तो प्लेटुस सा हो गया है, प्लेटू सा है, इसीलिए हाईलैंड नाम दिया गया। This Brazilian highland is also known as treasure of Brazil या मिनरल हाउस ऑफ ब्राजील। क्यों? क्योंकि यह विभिन्न प्रकार के खनिजों से भरा हुआ लोहा यानी लोह अयस्क, एल्यूमिनियम, सोना, चांदी, मैंगनीज, है ना, कोयला, अन्य बहुत सारे खनिजों से भरा हुआ, इसीलिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इसी की ढालों पर, यानी कि ये जो पूरा एरिया है, इसी के ढालों पर कॉफ़ी की खेती होती है। तो it's a very famous for coffee cultivation, इसको आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। फिर इसी के बाद यहीं पर आता है एक पठार माटो ग्रासो। यह ब्राजील में स्थित है और मैंगनीज के उत्पादन के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। और यहीं पर आप लोग देखोगे बोलीविया में एक पठार होगा, यहाँ पे एंडीज देखो काफी चौड़ी हो जाती है, पठार होता है, नाम है उसका बोलीवियन हाईलैंड या अल्टीप्लेनो, ठीक है। इसी अल्टीप्लेनो पर बोलीविया मुख्य रूप से फैला हुआ और दुनिया की सबसे ऊंची राजधानी जो बोलीविया की है लापाज, ये वो भी इस, यहीं पर स्थित है। और यह पठार टिन के उत्पादन के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है। इसी के क्रम में एक यहाँ पर गुआना हाईलैंड्स मिल जाएगा आपको, जो विशेष रूप से वेनेजुएला और सूरीनाम में स्थित है और यह एल्यूमिनियम के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो ये हुए कुछ साउथ अमेरिका के महत्वपूर्ण आपके हाईलैंड्स और माउंटेन्स, प्लेटूज, इन सभी को आप लोग ध्यान रखिए। आज मैं इतना ही क्लास रखना चाहता हूं, फिर हम लोग अगली क्लास में जल्दी मिलेंगे और यहाँ पर पाए जाने वाले मैदान अन्य दूसरों पर विशेष रूप से चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आपको करना क्या है, south AMERICA--- map लेना है और उस मैप पर जितने भी मैंने साइट से सब डिस्कस किए इन सभी को प्लॉट करना है और प्लॉट करके थोड़ा मेमोराइज करना है कि यहाँ पे क्या पाया जाता है और क्या कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देना चाहता हूँ और फिर हम लोग कल मिलते हैं और अगली क्लास में इससे असंबंधित और भी बातों की मैं चर्चा करूँ। Thank you.